हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम इन्हीं सब्जियों से मिलकर बनाएंगे mix Veg sabji. तो हमने यहाँ पर आलू, shimla mirch, गाजर, गोभी और हरी मटर को ले लिया है और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने पीस कर ले लिया है। ये थोड़ी सी पत्ता गोभी है जो हमने काट कर लिया है। लहसुन और अदरक को खरबट्टे में मैंने कूट कर ले लिया है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। हमने तेल को अच्छा गरम कर लिया है। अब इसमें आलू को हम धीरे-धीरे सारी सब्जियों को फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम आलू को फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। अब हमने गैस को हाई मीडियम फ्लेम पर कर दिया है, जिससे तेल का टेम्परेचर लो नहीं होने पाए, क्योंकि ठंड का समय चल रहा है और सब्जियां भी ठंडी हैं। तो आलू हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसे हम करके निकाल लेंगे थोड़ा-थोड़ा। अब इसके बाद इसमें हम गोभी फ्राई करेंगे। इसी के साथ मैं गाजर भी डाल देती हूँ, जो लंबे-लंबे पीस में काट कर लिए हैं। सब्जियों को अपनी मनपसंद अनुसार काटिए और अपनी मनपसंद के अनुसार और भी सब्जियां ले सकते हैं। अब इसमें हम shimla mirch भी डाल देते हैं। इसी के साथ साथ ये भी फ्राई हो जाएगा। बस दो मिनट ही फ्राई करनी है हमें सब्जियों को। सब्जियों को क्रंची रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है गलने तक। शादियों पार्टियों में mix Veg तो आपने खाया ही होगा, अब आप घर में भी बना के खाइएगा, जो बहुत टेस्टी होता है और खाने का मज़ा दोगुना हो जाता है। अब इसे हम निकाल लेंगे। कितनी प्यारी और कितनी अच्छी कलरफुल सब्जियां लग रही हैं। सब्जियां फ्राई हो चुकी हैं। तो हमने सारी सब्जियों को फ्राई करके ले लिया है, ये देखिए। अब सेम पैन में हम एक चम्मच तेल डालेंगे और इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक छोटी चम्मच मेथी डालेंगे, एक छोटी चम्मच सौंफ डालेंगे। आप इसमें इन मसालों के साथ खड़ी धनिया भी ले सकते हैं, मतलब साबुत धनिया। अब इसके साथ इसमें जाएगा अदरक और लहसुन कुटी हुई। अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। ब्राउन कलर होने तक इसे भुनना है हमें।
अब इसके साथ मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज को रफली काट लिया है, इसे भी डालकर भुनेंगे। दो से तीन मिनट ही भुनना है। प्याज हल्की सी गुलाबी हो जाए इतना भुनना है हमें। तो इसके साथ अब इसमें जाएगा दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने काट कर लिया, पीस कर ले लिया था, इसे भी डाल देते हैं। इन मसालों के साथ ही भुन जाएंगे ये भी। तीन चार मिनट इसे भुनना है। इसके साथ एक कप ताज़ा हरी मटर डाल देते हैं, ये भी मसालों के साथ ही भुन जाएगी। अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और हमने दो हरी मिर्च को काट कर लिया है, ये भी डाल देते हैं। इसको पहले ही डालना था, मैं भूल गई थी डालना। अब इन सब मसालों को मिक्स करते हुए भुनेंगे। मसालों से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप पार्टियों में जाते हैं, शादियों में जाते हैं तो सबसे पहले mix Veg का ही मज़ा उठाते हैं। अपनी मनपसंद अनुसार सब्जियों को ले सकते हैं, जैसे बीन्स है, ब्रोकली है, जो भी सब्जियां आपको पसंद है, आपके घर में अवेलेबल हो, आप वो उस सब्जी से mix Veg बना सकते हैं। अब हमने जो फ्राई किया था सब्जियों को, इन सब्जियों को डाल देते हैं पैन में और सब मसाले सब्जियों को मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। अब इन सबको हम फिर से मिक्स करेंगे। ये फ्राई है सब्जियां, इसलिए ज़्यादा इनको पकाना नहीं पड़ता है। ये तीन से चार मिनट में ये पक के तैयार हो जाती हैं। तो मिक्स हो चुकी हैं सब्जियां, इसको हम ढक कर रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं, तीन से चार मिनट हो चुका है। सब्जियां बहुत अच्छी खुशबू महक रही हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। सब्जियां हमारी लगभग पक चुकी हैं। अब इसमें हम Maggi Masala imagic डाल देते हैं। जो आपके पास गरम मसाले अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। Maggi Masala imagic से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में।
अब इसे हम देख लेते हैं सब्जियां पकी हैं कि नहीं है भाई हमारी। सब्जियां हो चुकी है, अच्छी तरीके से पक चुकी है, लेकिन अभी हम थोड़े से इसको और ढक के पकाएंगे। थोड़ा सा आलू कम पका था इसलिए हमने ढक कर इसको पका लिया थोड़ा सा। और इसमें एक कप भर के हमने लिया था पत्ता गोभी और थोड़ी सी हरी धनिया काट कर डाल देते हैं। इन सबको मिक्स करते हुए बस दो से तीन सेकंड और ही पकाएंगे बस। आपके पास अगर पनीर रखी है तो पनीर भी घिस के डाल सकते हैं। कद्दूकस कर लीजिए और ऊपर से ऐसे गार्निश कर दीजिए सब्जियों के ऊपर। तो ढक कर दो से तीन सेकंड और पकाएंगे। अब देख लेते हैं एक बार। अब आलू हमारी पक चुकी है, अब कोई कसर नहीं है सब्जियों में। हमारा mix Veg बनके रेडी हो गया है। इसे चला लेते हैं एक बार, ऐसे उलट पलट कर देते हैं और आपको पास से दिखाते हैं क्या रंगत है mix Veg की। आप देखिए, अगर mix Veg पसंद आया, मेरी रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो सब्जियां मज़ेदार बनके तैयार है, लग रही है कितनी टेम्पटिंग। थोड़ी सी हरी धनिया गार्निश कर देते हैं सब्जियों के ऊपर। सब्जी हमारी खाने के लिए रेडी हो गई है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।